कल जो 31 तारिक को नू में घटना हुई बहुती एक दुरुभागे पूर्ण घटना है कुछ लोगों ने एक श्रेंद्र रच करके उस यात्रा पर आक्वन करना शुरू किया आक्वन न केवल यात्रा पर बलके पुलिस के उपर भी उन लोगों ने किया जिसके प्रणाम सुरूप यात्रा को भी भंकिया गया निश्य रूप से एक बड़े श्रेंद्र का कहिने के इसा लगता है वहां कर्फू लगाया गया है कुछ जिलों में 144 धारा भी लगाई गई है सारी नजर रखी जा रही है कल जो 31 तारिक को नू में घटना हुई बहुत ही एक दुरुभागे पुर्ण घटना है इस घटना के होते ही जब हमको पता लगा तो हमने अपने पुलिस के सब उचदेगारियों को डिजी पी साब, डिजी सीएडी, डिजी पी लाइंड ओडर और अन्य आसपास के जलों से भी पुलिस फोर्स को तुरंत महां रवाना किया दो पैर दो बज़े के आसपास की घटनाएं है घटना इस परकार हुई के वहाँ समाज की एक यात्रा जो हरवस निकलती थी और आकमन नकेबल यात्रा पर बलके पुलिस के उपर भी उलोगों ने किया जिसके प्रणाम सुरूप यात्रा को भी भंग किया गया और बहुत से स्थानों पर आगजिनी के घटनाएं हुई गाड़ियां जला दी गई पुलिस ने और जो केंद्र सरकार की और से हमने निवेदिन किया था वहाँ से जो केंद्रियस रक्षाबल 16 कंपनीज वहाँ पहुँच चुकी हैं 30 कंपनीज हर्याना पुलिस की भी वहाँ पहुची हैं इन सब ने नू में सिति को सामने किया है आसपास के जलो में भी छुटपुट घटनाएं जो हुई थी चाहे वो पलवल की हैं गुरुगराम की हैं अत्वा फृतावद की हैं उन सब पर काबू पालिया गया है सब जलो में शांती स्थापत इस समय की गई है फिर भी एतियात के तोर प नू से बाहर के भी शामिल हुए हैं उनको निश्रूप से पैचान करके उनके खिलाफ करवाई की जाएगी अभी तक सब में लाकर चवालिस के असपास F.I.R. हुई है और सत्तर लोगों के खिलाफ अभी नामजदू को किया गया है उनको रियास्त में लिया गया है च्छा जानी नुकसान हो या माली नुकसान हो अभी तक जानकारी है कि पांच लोगों की मृत्यू हुई है जिसमें दो पुलिस के करमचारी हैं और तीन सिविलन हैं इन सब को चाह जानी नुकसान अथ्वा माली नुकसान है इन सब को मौज़ा जरूर दिया जायेगा और मैं अप की है उसके अनुसार में आशा करता हूं कि सब लोग शानती बनाने में और सयोगी होंगे और आगे कोई स्थिती न बिगड़े इस परकार का सुनिश्यत जरूर करेंगे